हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस न्यू वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको E Shram Card में एडिटिंग कैसे करनी है, ठीक है। अगर आप लोगों ने अभी तक E Shram Card नहीं बनाया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पे जाके आप देख सकते हैं आपको E Shram Card कैसे बनाना है, ठीक है। तो अगर आपने E Shram Card बना लिया है और अभी तक आपके पैसे नहीं आए हैं तो हो सकता है आपकी कुछ इन्फॉर्मेशन गलत हो, ठीक है। तो आप इन्फॉर्मेशन को चेक कैसे कर सकते हैं और उसे चेंज कैसे कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको लाइव दिखाऊंगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए फटाफट से आपको दिखा देते हैं आपको एडिटिंग कैसे करनी है। सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे आना है, e shram card dot government dot in, ठीक है। सीधा आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपना जो आधार कार्ड में जो आपका फ़ोन नंबर लिंक है वो डालना है। उसके बाद एंटर कैप्चा और फिर आपको सिंपल अपना सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। तो मैं फटाफट सारे डिटेल फिल करके सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे ओटीपी सेंड हो चुका है और मेरे रजिस्टर्ड फ़ोन नंबर पे ही जाने वाला है और ओटीपी आ चुका है और मैंने इसे यहाँ पे फिल कर दिया। अब मुझे क्या करना है, सबमिट पे क्लिक करना है। इसके बाद हमारे सामने ये वाला पेज ओपन होगा। हमें क्या करना है, यहाँ पे अपना आधार नंबर डालना है और I agree पे क्लिक करना है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे जो आधार कार्ड में रजिस्टर्ड फ़ोन नंबर है उस पर एक ओटीपी और जाएगा और जब ओटीपी आ जाएगा हमें यहाँ पे उस ओटीपी को वैलिडेट करना है। वैलिडेट करने के बाद हमारे सामने ये वाला पेज ओपन होगा। तो यहाँ पे आप देखिए दो ऑप्शन आ रहे हैं, update profile और Download यूएएन कार्ड, ठीक है। आप E Shram Card को यहाँ से Download भी कर सकते हैं। तो मैं पहले आपको update profile पे दिखा देता हूँ आपको क्या करना है। आप update profile पे क्लिक कर दीजिए, आपके सामने कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं personal information, address, education and income, occupation and skill और बैंक अकाउंट डिटेल। इन पांचों को आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, ठीक है। चेंज करने के बाद या चेंज करने से पहले आप चाहो तो प्रीव्यू प्रोफाइल पे भी क्लिक करके देख सकते हो कि हमारी क्या-क्या चीज़ें इसमें अंदर फिल हैं, ठीक है। तो मैं आपको इन पांचों में से कोई एक चेंज करके दिखा देता हूँ। तो मान लीजिए मैं ऑक्यूपेशन एंड स्किल पे क्लिक कर देता हूँ एक बार। तो हमारे सामने देखिए ऑक्यूपेशन का ये आ, हमारा हो चुका है ओपन। और यहाँ पे आप चाहो तो अपना ऑक्यूपेशन और सेकेंडरी ऑक्यूपेशन और इसमें स्किल वगैरह, आप इसमें आपका कोई जो भी अगर आपके पास कोई फ़ाइल है उसे अपलोड करना चाहें उसे भी कर सकते हैं। और सब कुछ सारी डिटेल फिल करने के बाद अपडेट पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है। इसके बाद जो आपका जो कार्ड होगा उसके अंदर ऑक्यूपेशन आपका ये वाला चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो मैं बैक आ जाता हूँ। उसके बाद चेंज करने के बाद आपको क्या करना है, प्रीव्यू प्रोफाइल पे जाके आप देख सकते हैं कि वो अपडेट हुआ है कि नहीं हुआ। और इसी तरीके से आप पर्सनल इन्फॉर्मेशन भी चेंज कर सकते हैं, एड्रेस में करेक्शन करना चाहें वो भी कर सकते हैं, एजुकेशन और इनकम को भी चेंज कर सकते हैं और बैंक अकाउंट डिटेल को भी अगर आप चेंज करना चाहें कर सकते हैं। यानी कि आप चाहो तो अपना बैंक भी चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए आपका एस बी आई तो आप आई सी आई कर सकते हैं, एच डी एफ सी कर सकते हैं, अपनी मर्जी से कुछ भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद प्रीव्यू प्रोफाइल पे जाके आप इसे चेक कर सकते हैं। और सारा काम करने के बाद अगर आप चाहो तो E Shram Card को दोबारा से Download कर सकते हो, ठीक है। अपडेट प्रोफाइल और Download यूएन कार्ड का दोनों का ही ऑप्शन एक साथ आता है। तो मैं क्या करता हूँ, Download वाले पे क्लिक कर देता हूँ। इस तरह का पेज हमारे सामने ओपन हो जाएगा और आप देख सकते हैं ऊपर ही ऑप्शन आ रहा है Download यूएन कार्ड, ठीक है। इस पर क्लिक करते ही पीडीएफ फाइल Download हो जाएगी, जिसे आप प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो आप लोग समझ गए होंगे कि आपको E Shram Card में एडिटिंग कैसे करनी है और अपना जो डाटा था उसे चेंज कैसे करना है, और अगर आप चाहो तो Download करना चाहो उसे भी कैसे कर सकते हो। I hope so आप लोग सब कुछ समझ में आ गया होगा कि आपको इसे Edit कैसे करना है। तो guys, thanks for watching this video and subscribe this channel.